अचानक होने लगी दुनिया के महान क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी की चर्चा। पेरिस ओलंपिक में बिना पहुँचे ही पूरी दुनिया में क्यों हुई धोनी की चर्चा? क्या है इसके पीछे की कहानी? अगर महेंद्र सिंह धोनी ना होते तो फाइनल में ना पहुंचता भारत का ये खिलाड़ी। देखिए कैसे महेंद्र सिंह धोनी ने गाँव के एक लड़के को बना दिया दुनिया का महान खिलाड़ी। बारह साल बाद हुआ ऐसा करिश्मा महेंद्र सिंह धोनी से जोड़कर देखा जा रहा है। नाम कहानी सुनकर महेंद्र सिंह धोनी को करेंगे लोग सलाम तो इस खिलाड़ी को कभी नहीं भूलेंगे आप। पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत के जाबाज खिलाड़ियों ने पूरी दुनिया में देश का नाम रोशन कर रखा है। हर दिन कोई ना कोई खिलाड़ी भारत के लिए गोल्ड मेडल ला रहा है, जिससे भारत का नाम पूरी दुनिया में हो रहा। लेकिन क्रिकेट जगत के महान क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी की वजह से गाँव का एक लड़का पूरी दुनिया में भारत का डंका बजा रहा। बिना क्रिकेट खेले ही महेंद्र सिंह धोनी की वजह से इस खिलाड़ी ने कितना बड़ा कीर्तिमान रच दिया, जिसे देखकर हर कोई इसे दूसरा महेंद्र सिंह धोनी कह रहा। ये कहानी महेंद्र सिंह धोनी और उनके चाहने वालों के लिए बहुत ज़रूरी है। इस कहानी से उन खिलाड़ियों को प्रेरणा मिलेगी जो कुछ देश के लिए करना चाहते हैं। और हमारा वादा है कि रिपोर्ट को देखने के बाद महेंद्र सिंह धोनी के फ़ैन के साथ साथ जो धोनी को पसंद भी नहीं करते, वो भी धोनी को पसंद करने लगेंगे। क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी ने वो कमाल कर दिया जिसे देखकर धोनी को हर कोई लाइक कर रहा है। बता दें कि पेरिस ओलंपिक 2024 में स्वप्निल सिंह ने 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन कॉम्पिटिशन में शानदार खेल दिखाया। अब वो ओलंपिक्स की इस प्रतियोगिता के फाइनल में पहुँचने वाले पहले भारतीय शूटर बन गए। वो भले एक छोटे से गाँव से आते हैं, लेकिन उनकी कहानी कुछ टीम इंडिया के पूर्व कप्तान एम एस धोनी से मिलती जुलती है। ये वो खिलाड़ी है जिसने धोनी की बायोपिक से काफ़ी प्रेरणा ली और एक बड़ी वजह उनकी जॉब है, जिससे उनका नाम धोनी से जुड़ने लगा। स्वप्निल कुसाले महाराष्ट्र के कोल्हापुर के एक छोटे से गाँव कंबलवाड़ी से आते हैं। एक ऐसे परिवार से ताल्लुक रखते हैं जहाँ पिता और भाई शिक्षक हैं और माँ गाँव की सरपंच है। साल 2012 में स्वप्निल ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत का प्रतिनिधित्व किया और अब पेरिस ओलंपिक 2024 में 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन प्रतियोगिता के फाइनल में पहुंचकर इतिहास रच दिया। उन्हें ओलंपिक्स में डेब्यू करने के लिए बारह साल का लंबा इंतज़ार करना पड़ा। स्वप्निल की कहानी भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी से काफ़ी मिलती जुलती है। दोनों ही अपने अपने क्षेत्र में सफलता प्राप्त करने से पहले एक छोटे परिवार से आते थे। स्वप्निल एक टिकट कलेक्टर हैं, जिसके चलते उनका नाम एम एस धोनी से जोड़ा गया। धोनी ने भी अपने करियर के कुछ समय तक रेलवे में टिकट कलेक्टर का काम किया। स्वप्निल ने कई बार धोनी की बायोपिक फ़िल्म को कई बार देखा। स्वप्निल ने धोनी को लेकर कहा, मैं शूटिंग में किसी विशेष एथलीट को फॉलो नहीं करता। मैं शूटिंग से बाहर धोनी के व्यक्तित्व का फ़ैन हूँ। जैसे धोनी क्रिकेट फ़ील्ड पर शांत रहते, वैसे ही मेरे खेल में भी शांत और धैर्यपूर्ण स्वभाव की ज़रूरत होती है। मैं खुद को उनकी कहानी से जोड़ पाता हूँ, क्योंकि मैं भी उनकी तरह टिकट कलेक्टर के रूप में काम करता हूँ। जब बात महेंद्र सिंह धोनी की हो रही है तो महेंद्र सिंह धोनी के सबसे फेवरेट गेंदबाज की चर्चा क्यों हो रही है, इस पर भी एक नजर डाल लेते हैं और आपको बताते हैं कि महेंद्र सिंह धोनी का सबसे फेवरेट गेंदबाज कौन है। धोनी से जब उनके मौजूदा समय में भारत के फेवरेट गेंदबाज के बारे में पूछा गया तो उन्होंने तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह का नाम लिया। उन्होंने कहा, बॉलर का आसान है, बुमराह है। फिर जब फेवरेट बैट्समैन की बात आई तो धोनी ने कहा, बैट्समैन में बड़ी मुश्किल हो जाती है क्योंकि इतने सारे अच्छे अच्छे बैट्समैन है ना हमारे पास। इसका मतलब ये नहीं कि बॉलर खराब है, लेकिन बैटिंग में पिक करना मुश्किल हो जाता है। जिसको देखो लगता है यही है भाई। फिर जब दूसरा आता है तो वो भी उतना ही अच्छा लगता है। जब टीम इंडिया अच्छा करती रहेगी, मैं बैट्समैन पिक नहीं करूँगा, बॉलर मैंने पिक कर लिया। बुमराह ने टीम इंडिया के लिए अपना पहला मैच तेईस जनवरी 2016 को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला था। इस मैच में भारत के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी थे।
ये वनडे मैच था, जिसमें बुमराह ने 10 ओवर में 40 रन देकर दो विकेट हासिल किए थे। बुमराह ने जब से टीम इंडिया में कदम रखा, तब से लगातार सुधार किया और आज वो मौजूदा समय में महान गेंदबाजों में गिने जाते हैं।